तो देखिए मैंने यहां से एकदम से साफ कर दिया सब कुछ। अब यहां पर देखिए ये प्रथम पुरुष है, यानी कि कोई अन्य आदमी है, दूसरा आदमी है। मैं यहां से लिख लेता हूं थर्ड पर्सन, ये है थर्ड पर्सन। तो थर्ड पर्सन के लिए संस्कृत में जो वर्ड आता है, जो मूल रूप है, यहाँ पे मैं ऊपर में लिख रहा हूं, ये है एतत्, या स्लैश कर लीजिए एतद, ठीक है। तो इसका जो रूप चलता है तीनों लिंगों में चलता है। कौन कौन चलता है अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो जैसे कि इसका चलेगा पुल्लिंग में एतत् का रूप एसः, एतौ, एते, एतम, एतौ, एतान, एतेन, एताभ्याम, एतः, एतस्मै, एताभ्याम, एतेभ्यः। तो ऐसे ही चलेगा सातों विभक्ति में और तीनों वचन में एतत् का पुल्लिंग में। इसी तरह एतत् का स्त्रीलिंग में भी चलेगा। कौन कौन चलेगा, जैसे कि एसाह, एते, एताह, एताम, एते, एताह, और इसी तरह इसका भी सातों विभक्ति और तीनों वचन में चलता है। फिर नपुंसक लिंग में भी चलेगा एतत् एते एतानी, एतत् एते एतानी, और फिर इसका पुल्लिंग के जैसे सातों विभक्ति और तीनों वचन में चलेगा। तो यहां से मेरा ये कहना है कि जो इसमें से आप उठाएंगे ये किसके लिए है, एतत् का मतलब क्या होता है, यह। एतत् का मतलब होता है यह, और यह एक सर्वनाम है तो वो यहां पर आ सकता है। तो इसका जो हम उठाएंगे पुल्लिंग में से, तीनों लिंगों में तो चलेगा और तीनों लिंगों में सातों विभक्ति में भी चलेगा, लेकिन हमें वहां से उठाना है सिर्फ और सिर्फ प्रथमा विभक्ति वाला को। किसको उठाना है, प्रथमा विभक्ति वाला को। क्यों? क्योंकि हमने अभी अभी आपको कारक में समझाया था कि जो प्रथमा विभक्ति होता है वो होता है कर्ता, और किसी भी वाक्य को बनाने के लिए आपको दो चीज चाहिए होता है, कर्ता और क्रिया। तो एक तो क्रिया हमारे पास है, हमें एक कर्ता लाना है, तो हम कर्ता प्रथमा विभक्ति से ही लाएंगे क्योंकि प्रथमा विभक्ति को ही कर्ता कारक कहते हैं। तो यहां से यह के लिए जो प्रथमा विभक्ति आता है पुल्लिंग में, वो हो जाएगा यहां पर आपका क्या हो जाएगा, एसः। तो सपोज that मैंने यहां से लिखा है एसः, तो ये आ गया एक आपका प्रथमा विभक्ति के लिए, प्रथमा विभक्ति और एक वचन में। अभी इसी का यहां पर क्या आएगा, ए तो, ठीक है, ये मैं आपको समझा रहा हूं। यहां से आ गया ए तो, और यहां पर क्या आएगा, एते। तो ये देखिए तीनों वचन में अलग अलग होते हैं। मैंने सिर्फ यहां से प्रथमा विभक्ति वाले जो एतत् है इसका रूप पुल्लिंग का मैंने उठा करके ले आया है। अब मैं स्त्रीलिंग का भी अगर उठा करके ले आता हूं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे एसा, यहाँ पे क्या हो जाएगा? एते, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? एताह। तो ये देख रहे हैं आप, मैं यहाँ से दो चीजें उठा करके लाया। ये है स्त्रीलिंग का, एतत् का, स्त्रीलिंग का, सिर्फ प्रथमा विभक्ति का मैंने यहाँ पे तीनों वचन में लिख दिया है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं सपोज that नपुंसक लिंग में, नपुंसक लिंग का भी हम यहाँ पर वैसा ही लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे? एतत्, एते, एतानी, ठीक है। तो हमने वहां से ही प्रथमा विभक्ति का सपोज that ला लिया। अब सपोज that आपके पास सिर्फ यह, यह ही तो नहीं ना सर्वनाम है, आपके पास वह भी सर्वनाम है एक। तो वह के लिए क्या होता है? वह के लिए जो संस्कृत में बनता है वो है तत् या तद, ये होता है वह के लिए। और इसका भी तीनों, इसका भी तीनों लिंगों में चलता है। जैसे कि पुल्लिंग में चलेगा सह, तौ, ते। क्या चलेगा पुल्लिंग में? तो मैं यहां से लिखता हूं सह, यहां पर लिखता हूं तौ, और यहां पर लिखता हूं ते, ठीक है। और स्त्रीलिंग, ये सिर्फ प्रथमा विभक्ति का है यहाँ पे। अब स्त्रीलिंग का, इस तत् का स्त्रीलिंग में प्रथमा विभक्ति कौन सा होगा? तो वो होगा सा, और इधर पे आएगा ते, और यहां पर क्या आएगा? ताह, सा ते ताह, ठीक है। ये भी प्रथमा विभक्ति का है। अब देखिए, अब हमने यहाँ पे चाहा, अब हम चाहेंगे तो एक नपुंसक का भी लेकर आ जाएंगे यहाँ पे, जैसे कि प्रथमा विभक्ति का ही लाएंगे तत्, और यहाँ पे लाएंगे ते, और इधर लाएंगे तानी, ठीक है। तो ये हमने यहाँ से लाया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक एग्जाम्पल मैंने आपको सर्वनाम का दे दिया, दो एग्जाम्पल दे दिया सर्वनाम का। अब यहाँ पे एक संज्ञा भी आ सकता है। संज्ञा में कौन कौन आएगा भाई? तो यहाँ पे संज्ञा में बालकः आ सकता है, ठीक है। तो, तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे? बालकः। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? बालकौ। और इधर में क्या लिखेंगे? यहाँ पर लिखेंगे बालकाः। और अगर हम स्त्रीलिंग की बात करेंगे इसमें, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं? बालिका, बालिके, बालिकाः। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हम सिर्फ और सिर्फ अभी प्रथम पुरुष में क्या-क्या चीजें आ सकती हैं हमने आपको यहाँ पर बता दिया। क्या-क्या आ सकती हैं भाई? तो प्रथम पुरुष में कोई भी तीसरा आदमी के बारे में हम बात कर रहे हैं, यानी कि अन्य पुरुष के बारे में। अब अन्य पुरुष कौन हो सकता है? बालक हो सकता है, आ, कोई लड़का हो सकता है, कोई लड़की हो सकती है, किसी के पापा हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, कोई सर्वनाम हो सकता है, जैसे कि यह, वह। जैसे कि यह है तो एतत् का आता है, एतत् में कौन कौन सा आ सकता है? तीनों लिंगों में आ सकता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये सारी चीजें हैं। तो ये सब के सब जो हैं सिर्फ और सिर्फ प्रथमा विभक्ति के ही हैं। हमने यहाँ से इस एतद का प्रथमा विभक्ति वाले टोटल को, प्रथमा विभक्ति वाले लाइन को हमने यहाँ पर उठा करके रख दिया है। सिमिलरली हमने इस वह के लिए यानी कि तत् के लिए भी हमने प्रथमा विभक्ति वाले लाइन को सिंपली यहाँ पर ला करके रख दिया है। उसी तरह बालकः का भी, अगर हम बालक की बात करते हैं, किसी भी लिंग का जा करके सिर्फ आप प्रथमा विभक्ति को उठा करके यहाँ पर लाइए और रख दीजिए। तो ये जो आप तालिका देख पा रहे हैं अभी, ये हम सिर्फ और सिर्फ अभी बात किए हैं सिर्फ प्रथम पुरुष की।
तो सबसे जो ज्यादा लफड़ा था वो इसी का था, प्रथम पुरुष का, क्योंकि इसमें बहुत सारे चीजों को लाना पड़ रहा है, एक तो सर्वनाम और एक तो संज्ञा। अब जो दूसरी चीजें हैं यहाँ पर देखिए, जो उत्तम पुरुष है और जो मध्यम पुरुष है, ये काफी आसान आपको यहाँ पर दिखने वाला है। तो उत्तम पुरुष का मतलब क्या होता है? उत्तम पुरुष यानी कि मैं, यानी कि वक्ता। उत्तम पुरुष क्या होता है? वक्ता होता है, यानी कि मैं। तो और मध्यम पुरुष कौन होता है? मध्यम पुरुष होता है श्रोता, ठीक है। तो मध्यम पुरुष होता है यहां से श्रोता, और उत्तम पुरुष होता है वक्ता, जो बोल रहा है, जो बोल रहा है वो है वक्ता, ठीक है ना। और ये होता है मैं। तो मैं के लिए अब आप एकदम ध्यान से देखिएगा, मैं के लिए जो रूप है, जो मूल शब्द है वो है अस्मद, वो है अस्मद है मूल रूप। और इस अस्मद से हम लाते हैं यहां पर इस उसका प्रथमा विभक्ति, उसका भी पूरा का पूरा चलता है वहां पे शब्द रूप। तो उसमें से आप प्रथमा विभक्ति को यहां पर लेके आएंगे तो यहां पर आप क्या लिखेंगे? अहम लिखेंगे। यहां पर आप क्या लिखेंगे? अहम लिखेंगे। और यहां पर क्या लिखेंगे? द्विवचन में आवाम लिखेंगे, आवाम लिखेंगे। और यहां पर क्या लिखेंगे बहुवचन में? अहम आवाम। और यहां पर हम लिखेंगे वयम लिखेंगे, ठीक है। कहां से आया है ये? अस्मद के शब्द रूप से सिर्फ और सिर्फ प्रथमा विभक्ति को हम उठा करके यहाँ पर ला करके बस रख दिए हैं। किसको लाए? प्रथमा विभक्ति को ला करके यहाँ पर रख दिए हैं। और ये क्या है भाई? तो ये है मैं, यानी कि वक्ता, यानी कि जो बोल रहा है उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। अब सिर्फ एक आदमी बच रहा है, वो है मध्यम पुरुष। तो ये जो मध्यम पुरुष है ये है श्रोता, यानी कि यहां पर हम बात करते हैं सेकेंड पर्सन की, ये है सेकेंड पर्सन की, ठीक है। और ये कौन था? ये था फर्स्ट पर्सन था, जो उत्तम पुरुष था ये था फर्स्ट पर्सन था। और ये कौन है? सेकेंड पर्सन है, ये है श्रोता जिससे कहा जा रहा है। तो ये मेनली कौन होता है? ये होता है यू, यानी कि तुम। तो इसके लिए तुम के लिए ध्यान से देखिएगा यहां पर तुम के लिए, तो इस तुम के लिए जो एक जो संस्कृत में है वो है युष्मद। इसका जो मूल शब्द है वो है युष्मद। तो इस युष्मद से इसका भी पूरा का पूरा विभक्ति और वचन चलता है, लिंग नहीं चलता है यहाँ पे, यहाँ पे विभक्ति और वचन चलता है। तो इसके सिर्फ प्रथमा विभक्ति को हम यहाँ पर लाएंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे? त्वम। प्रथमा विभक्ति जब आप देखेंगे वहां पे आएगा त्वम, यहाँ पे क्या आएगा? युवाम, और यहाँ पर क्या आएगा? यूयम, ठीक है। यहाँ पे आ गया आपका यूयम, और यहाँ पे आया युवाम, यहाँ पे आया त्वम। कहाँ से आया? ये आया युष्मद से। प्रथमा विभक्ति का हम पूरा का पूरा यहाँ पे तीनों वचनों में यहाँ पर लिख दिए हैं। बस बस हो गया, बस इतना ही था, आपको अब इससे ज्यादा नहीं जानना है।
अब देखिए यहाँ पर क्या हो क्या रहा है, यहाँ पर फिक्स हो गया है, यहाँ पर दो में मध्यम पुरुष में और उत्तम पुरुष में यहाँ पे फिक्स है कि उत्तम पुरुष में यहाँ पे एक वचन में अहम आएगा, द्विवचन में आवाम आएगा और बहुवचन में वयम आएगा। उसी प्रकार मध्यम पुरुष में फिक्स है कि यहाँ पर हमेशा से त्वम आएगा, द्विवचन में युवाम आएगा और यहाँ पे बहुवचन में यूयम आएगा, ठीक है। और यहाँ पर प्रथम पुरुष में फिक्स नहीं है कि यहाँ पर, यहाँ पर तो संज्ञा और सर्वनाम कुछ भी आ सकता है, वचन के हिसाब से यहाँ पर आप प्रथमा विभक्ति को ही लाएंगे, सभी में तीनों लिंगों में जाएंगे, जैसे कि एतत् के तीनों लिंगों में जाएंगे और तीनों लिंगों में से किसी का भी हम प्रथमा विभक्ति को ला करके यहाँ पे रख देंगे, चाहे हम एतत् में चले जाएं, एतत् के पुल्लिंग में जाए, स्त्रीलिंग में जाए, नपुंसक लिंग में जाए, चाहे तत् के स्त्रीलिंग में जाए, पुल्लिंग में जाए, नपुंसक लिंग में जाए, चाहे हम डायरेक्टली बालक जा करके हमको सिंपली वहां से प्रथमा विभक्ति को यहाँ पर लाना होगा। प्रथमा विभक्ति को ही क्यों लाएंगे, प्रथमा विभक्ति को ही क्यों लाएंगे, क्योंकि प्रथमा विभक्ति में जो होता है वो होता है कर्ता। आपने कर्ता ने पढ़ा है, कर्ता ने, कर्ता ने, प्रथमा विभक्ति के लिए ही हमने पढ़ा है कर्ता ने। तो ये जो कर्ता ने है, किसी भी वाक्य में कर्ता कराना बहुत ही जरूरी है, तो इसी के लिए हम यहाँ पे लाएंगे सिर्फ और सिर्फ प्रथमा विभक्ति को। तो अभी जो मैंने आपको सिखाया ये सब है, ये सब किसके लिए है, ये सब है कर्ता के लिए। यानी कि अभी तक हमारा वाक्य में, अभी तक हमारा वाक्य में जो सबसे महत्वपूर्ण है, यहाँ पर हम कर्ता को दे रहे हैं, ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं कर्ता को। तो इस तरह के वाक्य को हम क्या बोलते हैं, कर्तृवाच्य बोलते हैं। इस तरह के वाक्य को हम क्या बोलते हैं, कर्तृवाच्य। इस तरह के वाच्य को हम क्या बोलते हैं, कर्तृवाच्य, ठीक है, जिसमें कर्ता की ज्यादा प्रधानता होती है। अब एक और टाइप का वाक्य होता है जो कि होता है कर्मवाच्य, ठीक है, कर्मवाच्य होता है। तो इस कर्मवाच्य में जैसे कि हमने अभी क्या पढ़ा है कि प्रथमा विभक्ति में कौन था, कर्ता ने, द्वितीय विभक्ति में कौन जाएगा, कर्ता ने कर्म को। तो द्वितीय विभक्ति में कौन जाता है, कर्म होता है, कर्म प्रधान होता है। तो जब आप कोई वाक्य में अगर आप, अगर आप कर्म को ज्यादा प्रधानता देते हैं, अगर आप कर्म को ज्यादा प्रधानता देते हैं तो वहां पर जो है ये चीजें आपको वहां पर काम नहीं करेंगी, समझ रहे हैं, वहां पर ये चीजें काम नहीं करेंगी। हालांकि इसका यूज रहेगा, लेकिन कर्मवाच्य में हम वहां पर दूसरा रूल चलता है। आपको मैं आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम कर्तृवाच्य से, कैसे हम इस कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य में कैसे चेंज करते हैं। यानी कि ये वॉइस हो गया एक तरह से, ये है पैसिव वॉइस और ये है एक्टिव वॉइस। एक्टिव वॉइस में आप जानते हैं ना एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस क्या होता है। जैसे कि, जैसे कि वह वेद पढ़ता है, तो इसी को हम कर्मवाच्य में क्या करेंगे, उसके द्वारा वेद पढ़ा जाता है। समझ रहे हैं, कर्ति कर्तृवाच्य में क्या होता है कि वह वेद पढ़ता है, तो कर्मवाच्य में क्या हो जाएगा, उसके द्वारा वेद पढ़ा जाता है। तो यहाँ पर जो हम ये चीजें हैं, ये कर्मवाच्य की चीजें हम बाद में देखेंगे। कर्मवाच्य में क्या करते हैं हम, ये जो आप जो आप पठ देख रहे हैं और जो इसका रूप चल रहा है लट लकार में, ऐसा पठती पठता पठंती, पठसी पठता पठत और पठामी पठावा पठामा, तो ये रूप वहां पर नहीं चलेगा कर्मवाच्य में। वहां पर ये जो आप देख रहे हैं, ये ये जो चल रहा है पट का, अभी जो चल रहा है, ये है क्लास सिक्स में जो आपको दिया गया है, सेवन में जो दिया गया है, ये है परस्मय पदी, ठीक है, ये है परस्मय पद। और जब आप क्लास आगे के क्लास में जाएंगे, टेंथ वगैरह में जाएंगे, तो वहां पर आपको आत्मनेपदी का भी आप आपको आत्मनेपदी का भी ज्ञान कराया जाएगा। तो कर्मवाच्य में आत्मनेपदी का जो क्रिया होता है इस तरह का, ये सब धातु रूप जो होता है आत्मनेपद का वहां पर चलता है कर्मवाच्य में।